सर्व मंगल मंगले शिवे शर्वार्ति साधिके शरणे त्रयंबके गौरी नाराडी नमोस्तुते हमश्कार मैं स्टोलोजर माथव शर्मा खुछ जीवन राशिफल के यूट्यूब चैनल की तरफ से आप सभी का हार्दिक अभी नंदन करता हूं 12 दिसंबर 2021 वार अविवार के पंचांग को लेकर मैं आपके सामने वरस्तत हूं अगर आप हमारा वीडियो देख रहे हैं तो आप हमारे इस वीडियो को लाइक करें और जिन्हों ने भी हमारा खुछ जीवन राशिफल यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है हमार सरवार्त सिद्धियोग सभी कारें की सिद्धि के लिए अत्यंत शुप और प्रद माना गया है आज की तिति के स्वामी कि अगर देवी देवता के अगर हम बात करें तो देवी दुर्गा है इसलिए आज दुर्गा माता के मंत्रों का जाप आपको अवश्य करना चाहिए आए शुरू करते हैं पंचा वार रविवार एक्रम संबद दोजार अटक्तर शक संबद उनीशोतियालीस माह मागशीश्मा पक्ष शुक्ल पक्ष तित्थे की बात करें तो नवमी तित्थी रहने वाली है तो कि रात आठ बचकर दो मिनट तक रहेगी उसके बाद दश्म प्रारम हो जाएगा आई बात करते हैं सूर्य और चंद्रे से सम्मंदित करना होते हैं सुर्योदे प्राथा साथ बचकर आठ मिनट सुर्यास्त शंपांच बचकर 20 मिनट सूर्य देव रश्चिक राशी में गोचर कर रहें इसके कि स्वामी मंगल देव माने बात करें हम च करते हैं शुब समय की सबसे बहले हम बात करेंगे ब्रहत मुहूर्त सुबह 5 बच कर 32 मिनट ये vão कर सकते हैं अपने कारे और 12 स 17 सोन्मीट से लेकर दुपहर 12.85 मिनट तक रहने वाला है नहीं बात करते हैं दिन के चौगडिया की छुरुबात करते हैं सॉबय का नियृत सुबह 8 बच-32 मिनट उद्वेक का चोगड़िया जो है अश्प चोगड़िया है उद्वेक के बाद 4 बच-32 मिनट से लेकर सुबह 9 बच-41 मिनट चल कर चोगड़िया सामानने समय है चल के बाद हम बात करें LEAB नो बचकर तालीस मिनट से लेगा दस बचकर बावन मिनट तक लाब का चोगडिया रहेगा अत्यांत शुब समय है लाब से रिलेटिड वर्क बिजनिस के अंदर से रिलेटिड वर्क आप इस चोगडिया में शुरू कर सकते हैं ताप के बाद अमरित 10. चौप का चौपरिया आच्छा समय है शुप के बाद रोग दो बज कर 47 मिनट से लेकर चार बज कर 4 मिनट तक रहेगा रोग का चौपरिया अचुप चोपरिया है रोग के बाद उदव्एक चार बचकर चार मिनट से लेकर शाम पाँच बचकर वीच मिनट तक रहने वाला है उद्वेक का चोगडिया भी शुब चोगडिया माना गया है इन सभी चोगडियों में शुब, लाब और अम्रित तीनो चोगडिये अत्यान तो शुब माने गए हैं कोई भी शुबकार है आप इन तीनों जोगडियों में शुरू कर सकते हैं साथ की साथ आपको शुब राशी और शुब लगन भी देखना होगा आई बात करते हैं दिशाशूर कि अगर आज के दिन कौन से दिशा में यात्रा नहीं करनी साहिए करने से पहले उसे घी का सेवन अवश्य करना चाहिए आई बात करें रहुकाल और गुलिकाल की दोनों ही समय जोति शाष्त्र में अशुब समय माने गए रहुकाल की बात करें शाम चार बज़ कर तीस मिनट से लेकर शाम शे बज़े और रहुकाल रहने वाला है कोई भी शुब यात्रा रहुकाल में शुरूर नहीं करनी साहिए बात करें तीन बज़े से लेकर चार बज़ का तीस मिनट तक गुलिकाल रहने वाला है आई बात करते हैं चंद्रबल यानि शुब राशियों की कौन-कौन सी राशिया आज यूर्ष है यह नामक्षर की बात करें तो नामक्षर रहेंगे सब्सक्राइब कि दंड्यवार